अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा लिमिटिंग रिएक्टेंट और एक्सेस रिएक्टेंट, ठीक है। इससे पहले आपको रिएक्टेंट के बारे में मैंने थोड़ा सा बताया था, याद है ना आपको शुरू शुरू में, जहाँ कहीं पर लेट सपोज मैं आपको एक केमिकल रिएक्शन दिखा दूँ, देखें ये एक रिएक्शन है हमारे पास N two plus H two, N two plus H two, ठीक है। जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो फिर उसे हमें मिलेगा टू एन एच थ्री। तो यहाँ पे अगर हम उस रिएक्शन की बात कर लें तो फिर इसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है, ये रिएक्टेंट है, ठीक है, और जो अमोनिया है कि ये हमारे पास प्रोडक्ट है। अब ये जो रिएक्टेंट है ना उसकी दो टाइप है। अब इन दोनों टाइप को समझ के फिर इसके बाद हम सेल्फ असेसमेंट की तरफ जाएंगे। इसमें जो एक जो टाइप है ऑफ the reactant है उसको हम कहेंगे लिमिटिंग रिएक्टेंट। क्या कहेंगे इसको हम? लिमिटिंग रिएक्टेंट कहेंगे। और दूसरा हमारे पास जो रिएक्टेंट है इसको हम कहेंगे कि एक्सेस रिएक्टेंट कहेंगे हम उसे, ठीक है। एक क्या है लिमिटिंग रिएक्टेंट और दूसरा क्या है एक्सेस रिएक्टेंट। अब इन तीनों को आपने समझना है। लिमिटिंग रिएक्टेंट, लिमिट का मतलब क्या है, कम को कहते हैं दरअसल, ठीक है। तो the types of the reactant, एक ऐसा रिएक्टेंट जो केमिकल रिएक्शन के दौरान मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाए, ख़त्म होने का मतलब लिमिट, ठीक है, या जिसको हम कहेंगे दूसरे अल्फाज में एक ऐसा रिएक्टेंट जो आपको नंबर ऑफ द प्रोडक्ट कम से कम दे दें, ठीक है। दो डिफिनेशन आ जाएगा हमारे पास। एक तो रिएक्टेंट की डिफिनेशन लिमिटिंग की ये है, the types of reactant that complete that consume completely in the chemical reaction is known as limiting reactant, जो रिएक्टेंट के अंदर मुकम्मल यूज के ख़त्म हो के ख़त्म हो जाए, या दूसरे अल्फाज में हम कहेंगे the types of reactant which give least product number of mole of the product, least number of mole of product, यानी number of mole of the product जो है कि वो कम से कम दे दें, रिएक्टेंस ने प्रोडक्ट कम देना है, ठीक है, खुद रिएक्टेंट नहीं। जबकि जो एक्सेस रिएक्टेंट क्या है, एक्सेस का मतलब तो वैसे भी ज़्यादा को कहा जाता है, ठीक है, जो ज़्यादा मिकदार में बर्तन में मौजूद हो उसे हम एक्सेस कहते हैं। बर्तन में ज़्यादा, कंटेनर में ज़्यादा मिकदार में कौन सा होगा, जो अनयूज हो, जो यूज़ होगा वो तो ख़त्म हो जाएगा ना, जो यूज़ नहीं होगा वो बर्तन में रहेगा हमारे कंटेनर में जिसमें आपने रिएक्शन करना है उधर रहेगा, इसलिए इसको हम कहेंगे एक्सेस रिएक्टेंट, ठीक है। जो कंज्यूम हो के ख़त्म हो जाए लिमिटिंग रिएक्टेंट, जो कंज्यूम ना हो, जो यूज़ ना हो, बर्तन के अंदर रहे ज़्यादातर क्वांटिटी में, उस रिएक्टेंट को क्या कहेंगे हम, एक्सेस रिएक्टेंट कहेंगे। अब सवाल यह है कि हमें किस तरह से पता चलेगा कि लिमिटिंग रिएक्टेंट कौन सा है और फिर एक्सेस रिएक्टेंट कौन सा है। तो ये पहचानने का हमारे पास एक कैलकुलेशन है दरअसल, ठीक है। डिफिनेशन तो इतनी सी बात, the types of reactant that या दूसरे अल्फाज में हम that control the chemical reaction भी कहा जाता है इसको, जो केमिकल रिएक्शन को कंट्रोल करे, ठीक है, जो केमिकल रिएक्शन में मुकम्मल तौर पर कंज्यूम हो, जो नंबर ऑफ, ये आपने याद रखना है, ये कैलकुलेशन में अभी आपको इसको यूज़ भी करना है हमने, ठीक है। जो least number of mole of the product दे दें उसे लिमिटिंग रिएक्टेंट कहते हैं।
एक ऐसा रिएक्टेंट जो क्या देते हैं आपको? Least number of mole of the product, और जो ज़्यादा number of the mole of product देते हैं उसको, उसे हम एक्सेस कहा जाता है उसे। ये क्लियर हो गया ना दो डिफिनेशन। अब इसके बाद हमने आइडेंटिफिकेशन कैसे करना है कि कौन सा लिमिटिंग रिएक्टेंट है और कौन सा एक्सेस रिएक्टेंट है, तो इसके लिए हमारे पास सेल्फ असेसमेंट एक्सरसाइज 1.4 है। इसमें टू क्वेश्चन है, मज़े की बात, एक क्वेश्चन मैं करूंगा यहाँ पर और दूसरा क्वेश्चन आप करेंगे। तो बताएं क्वेश्चन नंबर वन मैं करूँ या क्वेश्चन नंबर टू करूँ? देखिए आपने बताना है कि दोनों क्या मतलब फिर तरीक़ेकार मेथड बिल्कुल सेम टू सेम है, बस वैल्यूज़ थोड़ा सा डिफरेंट है उसमें, वैल्यूज़ और जो सब्सटेंस है ना वो डिफरेंट है। कौन सा कर दूं? टू कर दूं? अब क्वेश्चन नंबर टू आप ज़रा देख लें तो क्वेश्चन नंबर टू ये बताया कि आपको aluminium react with the bromine to form aluminium bromide, ठीक है, और आपको एक रिएक्शन गिवन है यहाँ पर। क्या गिवन है यहाँ पर? एक reaction two A L plus three B R two और gives two A L B R three. ये केमिकल इक्वेशन है, क्वेश्चन में मौजूद है। फिर इसके बाद आपसे पूछा है कि if 15.8 gram of aluminium and 55.6 gram of bromine are available for the reaction then determine. दो चीज़ें आपने डिटरमिन करना है, लिमिटिंग रिएक्टेंट और mass of the aluminium bromide. तो डेटा कैसे बनेगा? डेटा हमारा इस तरह बनेगा, जो चीज़ें गिवन है, मेस ऑफ एल्युमिनियम आपको गिवन है जनाब 15.8 ग्राम, ये मेस ऑफ एल्युमिनियम है, ठीक है। मेस ऑफ बी आर आपको बता दिया कितना, 55.6 ग्राम, ठीक है। अगर ऐसा हो तो फिर आप दो चीज़ें आप कैलकुलेट कर लें, उसमें से जो पहला आपने कैलकुलेट करना है लिमिटिंग रिएक्टेंट। पहली चीज़ क्या कैलकुलेट करना है आपने? Limiting reactant. और दूसरा आपसे पूछा है कि आप कैलकुलेट करेंगे कि mass of aluminium bromide, product की मेस निकालेंगे आप, ठीक है। Mass of aluminium bromide B R three, इसकी आपने मेस फाइंड करना है। तो डेटा बनाना तो कोई मुश्किल नहीं, डेटा में आपको चार पांच चीज़ें गिवन है, ठीक है। आपके पास एक रिएक्शन है जिसमें two mole of aluminium three mole of bromine के साथ रिएक्शन करने पर आपको मिलेगा two mole of aluminium bromide, ठीक है। फिर इसके बाद कहा कि अगर आपको if Mass of aluminium is 15.8 gram and mass of bromine is 55.6 gram. फिर इसके बाद आपसे पूछा then you calculate limiting reactant, which one is limiting reactant, ये लिमिटिंग reactant है या ये लिमिटिंग reactant है, आपने पहचाना है। और दूसरा आपसे कहा mass of A L B R three, aluminium bromide जितना बनेगा वो आप फाइंड करके दिखाओ। क्वेश्चन समझ में आ गया कि नहीं? अब हम उसके आंसर की तरफ जाएंगे। तो सबसे पहले आप ज़रा देखेंगे, हमें चूँकि मेस गिवन है, एक टेक्निक आप याद रखिए, जब कभी आपको मेस गिवन है, ये मेस गिवन हो तो फिर आपने हमेशा मोल फाइंड करना है, ठीक है। मेस गिवन हो तो क्या फाइंड करना है आपने? हमेशा मोल फाइंड करना है। तो मोल फाइंड करने का जो एक तरीका है कि वो तरीका बता दें क्या था, मोल volume, शाबाश।
Mole is equals to mass
मोल फाइंड करने का हमारे पास एक फार्मूला है जो कि I have told you, mole is equal to mass over molar mass. देखें तो हमने सबसे पहले कैलकुलेट करना है कि मेस ऑफ एल्युमिनियम क्या फाइंड करेंगे हम, मेस ऑफ एल्युमिनियम। तो mass of aluminium is equal to, देखें sorry mole of aluminium find करेंगे हम। तो मेस ऑफ एल्युमिनियम हमें गिवन है कितना, 15.8 gram divide by molar mass of aluminium.
fifteen eight
Aluminium की मोलर मेस तो आपको याद है 27 है, क्या है 27। कैलकुलेट कर दो जरा इसको, 27। जब आप इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा mole of aluminium 15.8 divided by 27, what will be the value,
five eight
0.58 और एक वैल्यू
five eight five
5। ये हमारे पास है कि मोल ऑफ एल्युमिनियम, इसमें तो कोई मसला ही नहीं है ना, ये तो हमने फाइंड किया हुआ है। अब हमने निकालना है कि अगला मोल ऑफ ब्रोमीन भी निकालना है, number of mole of bromine. तो मेस ऑफ ब्रोमीन कितना है, 55.6, 55.6 gram divide by molar mass of bromine. Bromine की मोलर मेस 80 है, तो दो ब्रोमीन क्या होगा, बी are to है ना हमारे पास, शाबाश 160।
one sixty
1 यानी molar mass of bromine is equal to 80, bromine B R two की फॉर्म में होती है तो फिर 80 टू ज़ा 160, क्या होगा 160। अब इन दोनों को डिवाइड कर दो,
zero point three three four seven
0.347, ठीक है। तो मोल ऑफ ब्रोमीन आपके पास आ गए और फिर मोल ऑफ एल्युमिनियम आपके पास आ गए। अब हमने दूसरा काम, ठीक है, अगला काम आपका ये होगा कि जो हमने सिलेबस में 1.1 में देखा था कि मोल रेशो के ज़रिए अगर आपके पास reactant की नंबर ऑफ मोल पता हो तो आप प्रोडक्ट की निकाल सकते हैं हम, ठीक है। अगर number of mole of the product पता हो तो हम reactant का फाइंड कर सकते हैं, याद है ना इसको। अब आप इसको हम मोल रेशो कहते हैं। तो हम ज़रा सी यूज़ कर देंगे कि मोल रेशो यूज़ करके हमने अभी निकालना है कि हमें एल्युमिनियम का भी मोल पता है, हमें ब्रोमियम का भी मोल पता है, तो फिर हम अभी कैलकुलेट करने जा रहे हैं किसकी, number of mole of the product find करेंगे आप, ठीक है। तीन स्टेप में होगा। नंबर ऑफ मोल ऑफ आपने एल्युमिनियम निकाला, number of mole of the bromine आपके पास आ गए। अब हम कहाँ जाएंगे, number of mole of the product aluminium bromide निकालने जा रहे हैं, लेकिन एल्युमिनियम ब्रोमाइड की हमारे पास कोई मेज बेस नहीं है, तो हमने कंपेरिजन के जरिए निकालना है। तो आप, आप फिर आ जाए यहाँ पर according to balance chemical equation, according to
Yes, chemical.
balanced chemical equation. आप देखें बैलेंस केमिकल इक्वेशन को इधर देखो आप, मैं दोबारा नहीं लिखूंगा, आपने तो दोबारा एक दफ़ा लिखना है। Two moles of aluminium gives two mole of aluminium bromide, दोनों का कंपैरिजन लिखेंगे, ठीक है। According to balance chemical equation क्या होगा, two
Two moles of
moles of aluminium gives कितना, two moles of
aluminium.
aluminium bromide A L B R three. तो वन मोल कितना देगा, वन तो वन ही देगा ना, ऑफकोर्स। वन अगर हम निकालेंगे, ये आप निकालेंगे ज़रूर, तो फिर वन कितना देगा, टू टू दिया तो वन वन देगा, रेशो वन रेशो वन है तो, या आप two divide by two multiply by one करेंगे तो फिर वही वन होगा, ठीक है, जो मैंने आपको तरीक़ेकार वाला बताया। तो one mole of aluminium bromide, लेकिन हमें टू का भी नहीं चाहिए, हमें वन का भी नहीं चाहिए, हमें चाहिए जनाब इतना मोल ऑफ एल्युमिनियम, ये जो वॉल्यूम निकाला हमने, ठीक है, कैलकुलेट करके। तो फिर देखें zero point five eight five moles of aluminium हमें कितना मोल ऑफ एल्युमिनियम ब्रोमाइड देगा, सरीश इतना ही देगा, सेम टू सेम है ना, टू रेशो टू हुआ, वन रेशो वन हुआ, तो इतना मोल ऑफ एल्युमिनियम हमें क्या देगा, zero point five eight five moles of aluminium bromide. इसमें तो परेशानी नहीं है ना, सिंपल is that आपने यहाँ पर कंपेरिजन के जरिए चेक कर ली कि कितना जो मोल ऑफ एल्युमिनियम कितना मोल ऑफ प्रोडक्ट दे रहे हैं, तो पता चला कि आपको zero point five eight five moles of the aluminium ने आपको zero point five eight five moles of aluminium bromide दिया। हमें दरअसल ये देखना है आप डिफिनेशन के तहत कौन सा रिएक्टेंट ऐसा है जो हमें प्रोडक्ट कम देगा, कम जो प्रोडक्ट हमें कम मिलेगा नंबर ऑफ मोल, वही लिमिटिंग रिएक्टेंट होगा। तो पहला क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। आपसे सवाल इस तरह पूछेगा पेपर में, how can you identify limiting reactant when mass of aluminium is this, mass of bromine is this, ये पूछेंगे आपसे, तो आप ऐसे पहचानेंगे, ठीक है। तो अगला हमारे पास होगा, ये तो हमने एल्युमिनियम का कंपैरिजन कर दी, अब हम कंपैरिजन करेंगे किसकी, देखो कि बी आर की। यहाँ पर बी आर का थोड़ा सा ड्रामा मुख्तलिफ है, three B R gives two L B R three, ये रिएक्शन के तहत आप लिखेंगे। तो पहले रिएक्शन में आपने लिखा कितना, three moles of ब्रोमीन गिव्स कितना? Two mole of ammonia, aluminium bromide, sorry, ये हमने एक बैलेंस इक्वेशन के तहत लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर वन का निकालने के लिए हमने निकालना है अब वन का, वन मोल ऑफ ब्रोमीन कितना देगा, इस तरह कैसे निकालेंगे, क्योंकि ऊपर तो हमारे पास रेशो वन रेशो वन है, टू रेशो टू है, तो हमने डायरेक्ट लिखा है, लेकिन यहाँ पर तो थोड़ा सा यूनिटरी मेथड इस्तेमाल करेंगे हम, जो कल बताया था। क्या हुआ सरीश? शाबाश, two divide by three multiply by one mole of aluminium bromide, ठीक है। ये हमने किया है कल, तीन दफ़ा किया, वन पॉइंट वन में भी किया और फिर कल भी किया था मोलर वॉल्यूम में, ठीक है। हमें तो वन का भी नहीं चाहिए, हमें तो थ्री का भी नहीं चाहिए, हमने देखना है कि इतने मोल का, ठीक है। ब्रोमीन ने इतना मोल दिया था ना, तो कहा zero point three four seven mole of the bromine कितना देगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, two divide by three multiply by zero point three four seven. आप करें कैलकुलेट, टू को मल्टीप्लाई कर दो पहले zero point three four seven से, ऊपर वाली वैल्यू बताओ ज़रा,
Zero point twenty
zero point
two three one
one three divide by three कर दो,
three
करके ही आंसर है डायरेक्ट। अच्छा, तो इसका मतलब देखें, अब आप यहाँ पर देखेंगे zero point zero point three four seven mole of the bromine gives कितना,
zero point
zero point two three one three, यानी टू थ्री वन, ठीक है, mole of the aluminium bromide. इधर तक तो मसला नहीं कुछ। अब आपने सिर्फ और सिर्फ डिफिनेशन को दोबारा दिमाग में रखिए, कहा कि आपको एक डिफिनेशन के तहत लिमिटिंग रिएक्टेंट कौन सा होगा जो आपको number of mole of the product कम दें, कम दें और कम दें, ज़्यादा नहीं कम दें। तो खुद ही देखें आप ज़रा, zero point five eight five mole of aluminium ने आपको कितना दिया, zero point five eight five. अब देख लो कि एल्युमिनियम zero point three four seven ने आपको कितना दिया,
zero point
zero point two three one three. तो प्रोडक्ट ये कम है या वो कम है, नीचे वाला कम है, ठीक है। यानी ब्रोमीन ने हमें number of mole of the product कम दी है। तो लिहाजा आप खुद मुझे बता दो, एल्युमिनियम लिमिटिंग रिएक्टेंट है या ब्रोमीन? ब्रोमीन है। कौन सा लिमिटिंग रिएक्टेंट है? ब्रोमीन। क्यों? क्योंकि ब्रोमीन ने हमें जो number of mole of the product है वो कम दिया है, तो लिहाजा हम कहते हैं कि जनाब bromine is the limiting reactant. Check your answer.
ठीक है sir.
ठीक है, क्या है हमारा पहला आंसर?
Bromine is a limiting
आप तो पूरा आंसर लिखेंगे, since bromine gives least number of the product that is why bromine is क्या है, limiting reactant.
limiting
ठीक है, ब्रोमीन क्या है, लिमिटिंग reactant है। यहाँ तक अगर कोई परेशानी नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ेंगे। इधर तक बिल्कुल क्लियर है? ठीक है, आपने ये देखना है कि सबसे पहले तरकीब से मेस ऑफ एल्युमिनियम, ठीक है, फिर इसके बाद मे मोल ऑफ एल्युमिनियम, फिर इसके बाद मोल ऑफ ब्रोमीन, फिर इसके बाद आपने कंपेरिजन, कंपेरिजन का सिलसिला खत्म। अब आपसे अगला पूछा है कि मेस ऑफ एल्युमिनियम ब्रोमाइड, ये तो मसला ही नहीं है, ठीक है। और याद रखें दूसरा एक बात अहम है, यहाँ पर एक बात याद रखना है, हमने जब कभी प्रोडक्ट की मेस निकालना हो तो फिर हम हमेशा यूज़ करेंगे लिमिटिंग reactant वाला मोल इस्तेमाल करेंगे। आप कौन सा इस्तेमाल करेंगे हम, लिमिटिंग। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास ब्रोमियम, ये जो हमारे पास ये क्या चीज़ है, ये मोल ऑफ एल्युमिनियम ब्रोमाइड है ना, जो हमने निकाला है by the comparing reactant and product. तो मैं आपसे पूछूंगा कि number of mole of the aluminium bromide क्या है, 0.2313, यही है ना। तो देखिए हम यहाँ पर फार्मूला अप्लाई करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, mole is equal to mass और मोलर मेस, फिर वही फार्मूला, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हमने क्योंकि मोल लेना है, किस चीज़ की मोल लेना है, एल्युमिनियम ब्रोमाइड की, क्योंकि हमें चाहिए मेस एल्युमिनियम ब्रोमाइड की चाहिए। बात समझ आ रही कि नहीं आ रही? अब देखें mole of the aluminium bromide, आप इसमें वैल्यू पुट कर दो 0.2313, ठीक है, is equal to हमें मेस फाइंड करना है तो मेस एज it is लिखो आप, molar mass of aluminium bromide आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। Molar mass of aluminium bromide निकालें आप, A L B R three, A L twenty seven, bromine की एटी मल्टीप्लाई बाई थ्री करो जरा, इसकी कितना निकल आ रहे हैं, एटी मल्टीप्लाई बाई थ्री, पहले उसको मल्टीप्लाई कर दो, फिर ट्वेंटी सेवन उसमें प्लस कर दो, आठ तीन चौबीस, दो सौ चालीस हो गए, तो फिर ट्वेंटी सेवन उसमें प्लस कर दो तो टू सिक्सटी सेवन हो गए, ठीक है, कितना हो गया इसमें two sixty seven. What is two sixty seven? Molar mass of the aluminium bromide. तो कोई मसला नहीं, आप इधर लिखो टू सिक्सटी सेवन, अब टू सिक्सटी सेवन उधर जाके क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई करो ज़रा, mass of aluminium bromide is equal to zero point two three one into two sixty seven. Answer ज़रा चेक कर लें कितना आ रहा है, मल्टीप्लाई कर दो, Sixty one point six seven, देखें ग्राम जैसे हो। तो इसका मतलब ये है कि हमें mass of the aluminium bromide इस रिएक्शन के अंदर मिला है कि वो कितना मिला, 61.67 मिला है। तो फिर हमारे जो दूसरा क्वेश्चन है उसका भी आंसर आ गया। ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी है लेकिन कोई मुश्किल नहीं है, मुश्किल तो नहीं है ना यहाँ तक। यहाँ इस स्टेप के अंदर कहीं पर कुछ मसला है तो फिर आप पूछ लें, कोई मसला है अमरीन? ठीक है, नहीं है तो फिर अगला जो लेक्चर है उसके साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी कल, ठीक है। फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट करो आप।